आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं लड्डू गोपाल की एक ऐसी सत्य लीला कथा जिसके माध्यम से आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि हम जाने अनजाने बहुत ऐसी त्रुटि कर देते हैं जो कि हमें बिल्कुल भी पता नहीं होता कि इससे भी हमारे जो लड्डू गोपाल हैं वो रुष्ट हो सकते हैं। वो अनजान बस होती है, लेकिन वही कहते हैं ना कि अगर हमसे कुछ गलती होती है तो उसका समाधान भी हमारे कन्हैया के पास है। वो कुछ ना कुछ ऐसी कृपा करते हैं कि वो जानकारी हम तक ज़रूर पहुंचती है। ऐसी ही ये सत्य लीला कथा है। ये लीला कथा शेयर की है मधु जी ने इंदौर से, इंदौर मध्य प्रदेश से। तो मधु जी बताती हैं कि वो बाहर रहती हैं, मतलब वो इंदौर में रहती हैं और उनकी ससुराल है वहीं से थोड़ी दूर आगे उनका एक गांव है वहाँ पे। तो गांव में सब लोग रहते हैं, उनकी ससुराल ससुराल में सास और जेठानी, मतलब जो भी फैमिली है सारे लोग वहाँ रहते हैं। ये जॉब की वजह से इनके हस्बैंड और ये इंदौर में रहती हैं। तो वो बताती हैं कि लड्डू गोपाल की सेवा तो मैं भी करती हूँ, लेकिन मुझे इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है और मैं जो सेवा कर रही हूँ तो मुझे लगता है कि मैं तो मतलब सही तरीके से कर रही हूँ, इसमें मुझे कोई गलती समझ में नहीं आती। तो यही होता है, हम भक्तों के साथ जब हम शुरुआत करते हैं लड्डू गोपाल की सेवा में तो कुछ ना कुछ ऐसी त्रुटि हो जाती है जिसका हमें बिल्कुल भी पता नहीं रहता। मधु ने ही बताया था, मधु ने ये जो एक दो वीडियो ये तुलसी वाले और जल वाले जो उसने देखा था ना, उसके बाद फिर मेरे से ये वाला, ये जो आज मैं वीडियो डाल रही हूँ वो वीडियो शेयर किया था, मतलब वो स्टोरी बताई थी। तो मुझे लगा कि आप लोगों को भी ये जानकारी होना चाहिए और बहुत से लोगों को होगी ये जानकारी और बहुत से लोग ऐसे भक्त होंगे जिनको कि ये जानकारी ना होगी। तो इस वीडियो के माध्यम से आप भी इस बात को समझिएगा, क्योंकि ये जो वीडियो आपके पास पहुंच रहा है तो ये कोई मेरा वो नहीं है, मेरा, मेरी वजह से नहीं पहुंच रहा। ये समझिएगा कि ये लड्डू गोपाल की ही आपके कृपा है जो कि आप तक ये वीडियो पहुंच रहा है। क्योंकि अगर आप ये त्रुटि कर रहे हैं तो फिर ये त्रुटि ना हो, जिससे आपकी ये गलती ना हो। तो मधु जी बताती हैं कि कुछ दिन पहले मैं अपने ससुराल गई हुई थी, तो वहाँ पे सास हैं, तो सास थोड़ी सी बुजुर्ग हैं और जो उनकी जेठानी है वो अपने मायके गई हुई थी। तो उन्होंने कहा कि उस समय थोड़ी उनकी तबीयत से ठीक नहीं चल रही थी, तो उन्होंने कहा बेटा तुम सेवा कर लेना लड्डू गोपाल की। और भी उनके कहते हैं कि बहुत बड़ी जगह पे है उनके सारे भगवान और भगवान की मूर्तियों के साथ साथ बहुत सारी भगवानों की फ़ोटो भी हैं। तो फ़ोटो जो हैं वो तो दीवारों में ऐसे कह मतलब मधु बताती है कि वो उनका देखो गांव में ना बहुत सारी जगह होती है, बहुत सारी व्यवस्था होती है जो कि अच्छे से हो जाते हैं, लेकिन जो बड़े-बड़े शहर होते हैं वहाँ जगह बिल्कुल फिक्स होती है, वहाँ हम और बहुत ज़्यादा अपने से नहीं कर सकते हैं, वो फिक्स जगह होती है। तो वहाँ पे क्या था कि उसका पूरा रूम था, वो बताती है कि पूरे रूम में वो सिर्फ पूजा वाला ही रूम है। वहाँ बड़ी-बड़ी जैसे वृंदावन अगर कोई घर परिवार के लोग गए हैं तो वहाँ भी कान्हा जी की, बांके बिहारी की बहुत बड़ी-बड़ी फ़ोटो लगी हैं। और वहीं पे एक मेज़ थी, जो बड़ी सी मेज़ थी, उसमें ही लड्डू गोपाल बैठे थे। वो भी वृंदावन से ही लेके गए थे उनके जेठ जी, बड़े से लड्डू गोपाल हैं और उनकी सेवा सब लोग करती थी। अभी अभी जेठानी नहीं है तो मैं कर रही हूँ, नहीं तो अधिकतर जेठानी ही करती हैं और सासू माँ करती हैं, क्योंकि भैया लोग और ससुर लोग तो अपने जॉब में और अपने बिजनेस को देखते हैं। तो घर की, हमारे घर में औरतें ही अधिकतर पूजा करती हैं। बहुत से घर परिवार ऐसे होते हैं जहाँ जेंट्स भी पूजा करते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे परिवार होते हैं कि जेंट्स सिर्फ हाथ जोड़ते हैं और बाकी विधिवत जो पूजा है, क्योंकि घर की औरतें हैं, घर में रहती हैं तो वो संभाल लेती हैं। तो ऐसे ही था इसके साथ भी। मधु कहती है कि मैं इंदौर में भी रहती हूँ तो मेरे हस्बैंड प्रॉपर पूजा नहीं करते हैं कि भगवान को कभी नहलाना। हाँ, उस टाइम पे ये नहीं कहूँगी कि बिल्कुल नहीं करते हैं, क्योंकि पीरियड के टाइम पे वही करते हैं और बाकी वैसे मैं ही पूजा करती हूँ। लेकिन पूजा तो मैं बहुत दिनों से, बहुत वर्षों से कर रही हूँ, लेकिन मुझे इस चीज़ का नॉलेज नहीं था। और ये भी कह सकती हूँ कि नॉलेज था भी तो मैंने इतना ध्यान दे के नहीं किया इस बात को। तो वो कहती हैं कि जब जेठानी चली गई, सास बीमार थी, तो उन्होंने कहा कि बेटा अब तुम करना। तो मैं करने लगी, जैसे मैं अपने घर की करती थी, जैसे मैं इंदौर में करती थी वैसे ही मैं वहाँ की, क्योंकि नॉर्मल बात है कि भगवान को नहलाना धुलाना, उनके वस्त्र बदलना, उनको फूल माला, ये यही पूजा है। लेकिन उस पूजा में भी हमसे बहुत त्रुटि हो जाती है, चाहे वो तुलसी को लेके हो, चाहे वो फूल माला को लेके हो, चाहे वो भोग को लेके हो। और यही छोटी छोटी जो त्रुटियां होती हैं वो कन्हैया जी को अच्छी नहीं लगती हैं और वो किसी न किसी माध्यम से वो जो हम त्रुटि कर रहे हैं ना, उसका हमें आ, मतलब वो पता चलती है कि हाँ ये गलती मैं भी कर रही थी। तो ऐसी ही गलती, ये भोग लगाती, भोग बनाती, ये सब कुछ पता था कि सात्विक भोग लगता है सब कुछ। और उनके वो बताती हैं कि उनकी ससुराल में आज से नहीं, उनकी दादी मतलब दादी सास के ज़माने से ही उनका पूरा परिवार एकदम सात्विक है, कोई लहसुन प्याज कुछ भी नहीं। वो कहती हैं कि उनके घर में ठाकुर जी की सेवा बहुत वर्षों से हो रही है। उनकी दादी सास बहुत मानती थी लड्डू गोपाल को। और घर वालों को भी सख्त आदेश था कि लहसुन प्याज घर के चूल्हे में बनेगी नहीं, क्योंकि मेरे घर में कन्हैया जी विराजमान है और जिसको अगर खाना है तो वो बाहर से खा के आएगा, ना कि घर में आके खाएगा। जो खाना है बाहर खाओ, लेकिन घर के अंदर ये सब चीज़ नहीं बनेगी। तो इतना ज़्यादा लड्डू गोपाल की सेवा और उनके बारे में सब कुछ वहाँ पे दादी और मतलब चला आ रहा है उनका। लेकिन इनकी शादी हुई और शादी के कुछ महीने के बाद ही ये इंदौर शिफ्ट हो गई, तो इतना ज़्यादा इनका रहना वहाँ पे हुआ नहीं कि पूरा बहुत अच्छे से विधिवत इनको पता हो। ये मायके में भी होती थी लेकिन बहुत ज़्यादा उसमें नहीं होती थी जैसे ये ससुराल में होती थी। अब ये खाना बनाती, रोज़ खाना बनाती, भोग लगाती और जैसे कि सासू माँ ने कहा था कि बेटा, और ये हर घर में होता है, जिसके घर में भी लड्डू गोपाल है ना, अगर भोजन बनेगा तो सबसे पहले भोजन हम भगवान के लिए निकालते हैं, ना कि हम पहले किसी को दें और फिर बाद में। और ये भी एक अपराध बनता है अगर आपके घर में लड्डू गोपाल हैं तो देखो, हम जो घर में लड्डू गोपाल रखे हैं ना, तो ये समझ के आप रखिए कि ये हमारे घर के मालिक हैं, ये सबसे बड़े हैं। तो कोई भी काम करिए, चाहे वो खाना हो, चाहे कोई भी काम हो आपका, आप सबसे पहले उनको बताइए, सबसे पहले उनको खिलाइए। मतलब एक जैसे बड़े होने के एक वो देते हैं ना हम, एक आदर कह लीजिए, वैसे ही हमें लड्डू गोपाल के साथ करना चाहिए, क्योंकि वो घर के मालिक हैं, ये समझ के हमें घर में लड्डू गोपाल की सेवा करना चाहिए। तो यही उसकी ससुराल में होता था, सबसे पहले भोजन लड्डू गोपाल के लिए ही उनकी थाली में निकाला जाता था और भोग के लिए वो चला जाता था। लेकिन भोग तो लगा रही थी, सब कुछ हो, हो रही थी, और, और सास भी भूल गई क्योंकि उनको भी ये ध्यान नहीं आया। उनको ये था कि ये भी तो करती है लड्डू गोपाल की सेवा तो करती होगी, तो उन्होंने भी नहीं ये चीज़ बोला कि जब भोग लगाना। और हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि जब लड्डू गोपाल को भोग लगता है तो हमेशा पर्दा लगा देना चाहिए। तो ये क्या करती, क्योंकि इसकी भी ये कह सकते हैं कि इसकी भी गलती नहीं है, इसलिए गलती नहीं कह सक कहेंगे। और फिर अगर गलती नहीं है, इसके दिमाग में वो चीज़ नहीं आई है क्योंकि इसने कभी किया नहीं था, और अगर ये चीज़ पता होती तो वो अगर व्यवस्था नहीं भी है ना तो इंसान व्यवस्था कर लेता है। वहाँ क्या था कि टेबल में एक मेज़ में ऐसी लंबी सी जो टेबल थी उसमें ही लड्डू गोपाल रखे हुए थे।
और वहीं पे जैसे भोग लगाओ, थाली लगाओ तो वहीं पे रख जाती थी। लेकिन पर्दा नहीं था वहाँ पे, कुछ ऐसा नहीं था कि मंदिर बना हो और मंदिर में पर्दा लगा हो, वो चीज़ नहीं थी, पर्दा नहीं था। तो वो पर्दा लगाती भी तो कैसे लगाती, और उसने सोचा कि ऐसे ही लगता होगा क्योंकि पर्दा तो है नहीं, और उसने भी अपने घर में कभी पर्दा लगा के भोजन, और भगवान को जब भी आप भोजन लगाओ, भोग लगाओ उनको, तो हमेशा पर्दा डाल दो। और अगर आपके घर में पर्दे की व्यवस्था नहीं है, क्योंकि बहुत से घर में ऐसे होते हैं, मेरे खुद घर में, मेरे घर में भी लड्डू गोपाल का मंदिर नहीं है और भगवानों का नीचे व्यवस्थित है, लेकिन लड्डू गोपाल के लिए अभी भगवान ने कृपा नहीं की है। मेरे घर में भी चौकी के ऊपर लड्डू गोपाल विराजित हैं, तो पर्दे की वहाँ पे भी मुझे व्यवस्था समझ में नहीं आती। तो ऐसे कर देना चाहिए कि अगर पर्दा की व्यवस्था नहीं है, नहीं लगा पाते हो, तो जब आप भोग लगाते हो ना, उस टाइम पे कोई भी साफ कपड़ा हो, चाहे वो भगवान की रुमाल हो, चाहे भगवान कुछ ऐसा साफ कपड़ा, हर घर में साफ कपड़े होते हैं, भगवान के लिए होते हैं, अलग रखते हैं हम भगवान के कपड़े, तो उसमें से एक कपड़ा ले लो और पर्दे के जैसे जब आप पहले भोग लगा दो, उनके पास थाली रख दो, भोग प्रसादी रख दो, फिर उसके बाद ऐसे सामने से ऐसे पर्दा कर दो और भगवान को समर्पित कर दो कि ये भगवान भोग लगाओ, त्वदीयं वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पिते, ऐसे कह के आप पर्दा थोड़ी देर लगाए ऐसे पकड़े रहो और भगवान को बड़े प्यार से, बड़े भाव से, ऐसे मन से सोचो कि जैसे हम जिस भी भाव से आप अपने लड्डू गोपाल की सेवा करते हो, चाहे वो बच्चे के भाव में, चाहे भाई के, गुरु के भाव में, उस भाव से आप अपने लड्डू गोपाल को मानसिक रूप से भोजन पवाओ। ये सोचो कि हमारे लड्डू गोपाल भोजन पा रहे हैं। जब थोड़ी देर हो जाए फिर उनको आप जल पिला दो, पर्दा हटा दो। तो ये चीज़ ज़रूर करना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके घर में, आपके मंदिर में पर्दा नहीं है तो हम पर्दा नहीं लगाएं, नहीं, पर्दा लगाना बहुत ज़रूरी होता है, तभी भगवान, आप ऐसे अंदाज लगा लो ना कि किसी भी आप मंदिर में चले जाओ, अगर ये चीज़ ज़रूरी ना होती तो इतने बड़े बड़े मंदिर हैं तो वहाँ पर्दा लगता नहीं लगता ना, लेकिन हर चाहे छोटे मंदिर में जाओ चाहे बड़े मंदिर में जाओ, और जिसको भी इस चीज़ का नॉलेज है वो सबको, यहाँ तक कि अगर हमारे घर में कीर्तन भी होता है और जागरण भी होता है तो वहाँ पर भी आप देखे होंगे कि पर्दा लगाया जाता है। तो बिना पर्दे के भगवान भोजन स्वीकार नहीं करते। अगर आप कितना भी अच्छा भोजन बना लो, सब कुछ कर लो, लेकिन अगर आप पर्दा नहीं लगाएंगे ना तो वो भोजन स्वीकार नहीं करते हैं। इसीलिए पर्दा लगाना ज़रूरी होता है। अब ये बात उनकी सास को कैसे पता चली, उनको तो पता नहीं था, उन्होंने तो दे, दे, वो तो देखती नहीं थी। तो एक दिन क्या होता है कि ये इनकी जो सासू माँ है ये रात में सो रही थी, उस टाइम पे उनकी तबीयत सी भी ठीक नहीं थी, तो वो सेवा भी नहीं कर पा रही थी। तो इनको अपने और जो laddu gopal की सेवा करने लगते हैं ना, वो उनको अनुभूति होने लगती है। वो हमें ना अब भाव समझ में आते हैं अपने laddu gopal के, अपने कन्हैया के, वो कब खुश हैं, कब दुखी हैं, कब उनको क्या चाहिए, ये सब भाव भक्तों को समझ में आते हैं। और ये हर वो भक्त समझता होता होगा जिसके भगवान के प्रति भाव आते हैं, जो भग जो हमारे laddu gopal हैं वो उनको अनुभूति कराते हैं। हर भक्त को कोई ना कोई अनुभूति वो ज़रूर कराते हैं। अगर आपके laddu gopal आपको अनुभूति नहीं करा रहे हैं तो इसका मतलब आप ज़रूर समझ लीजिए कि आपसे सेवा में ज़रूर कुछ ना कुछ त्रुटि हो रही है। तो आप ध्यान दे के उनकी सेवा करिए, आप सोचिए कि कहीं कोई आप त्रुटि तो नहीं कर रहे हैं, कहीं कोई आप गलती तो नहीं कर रहे हैं उनकी सेवा में। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। ये छोटी-छोटी बातें होती हैं। बहुत से लोग ये भी कह सकते हैं कि वो तो भगवान है, उनको पर्दे की ज़रूरत नहीं है, उनको किसी चीज़, देखो भगवान हैं लेकिन हर एक चीज़ का एक नियम बनाया गया है। अगर हम उस नियम के साथ सेवा करते हैं, उस नियम के साथ भक्ति करते हैं ना, तो प्रभु हमारे जल्दी प्रसन्न होते हैं और हमारे ऊपर कृपा करते हैं और हमें अनुभूति बहुत जल्दी कराते हैं। तो आप अंदाज लीजिएगा, आप अपना सोचिएगा कि कहीं अगर आपको laddu gopal अगर आपको अनुभूति नहीं कराते हैं तो कहीं आप ऐसी छोटी मोटी त्रुटि तो नहीं कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप उनसे क्षमा मांग लीजिए, क्योंकि हमारे laddu gopal बहुत दयालु हैं, वो अपने भक्तों को हमेशा माफ़ करते हैं। उनसे कहिए कि हे कन्हैया, हमसे गलती हो गई, हमें ये बात बिल्कुल पता नहीं थी, अब आज के बाद ये गलती हमसे नहीं होगी। तो उनकी सासू माँ को कैसे पता चला, वो जब सोती हैं तो उनके जो कन्हैया है ना, वो ऐसा लगता है कि जैसे वो भूखे हों, वो खाना मतलब खाना तो मांग रहे हैं लेकिन ऐसा लग रहा है कि वो पत, अब ये सोचती हैं कि खाना का भोग तो रोज़ लगता है, लेकिन उसके बाद भी उनके कन्हैया भूखे हैं, ऐसे उनको सपने के माध्यम से ये अनुभूति होती है। तो फिर वो अपनी बहू से पूछती हैं कि बेटा तुम रोज़ तो भोग लगा रही हो ना कन्हैया को, आज मुझे ऐसा विचित्र सा सपना क्यों दिखा, ऐसा क्यों लगा कि जैसे मेरा कन्हैया आज मतलब भूखा हो, और आज भी देखा और मुझे दो दिन पहले भी यही इसी तरीके से इसी मतलब भूख से ही रिलेटेड ऐसे कुछ सपने दिख रहे हैं, तो ऐसा क्यों हो रहा है मुझे बार बार कन्हैया ऐसे भूखा क्यों दिख रहा है मुझे। तो फिर बाद में वो पूछती है कि तुम भोग कैसे लगाती हो, तुलसी दल डालती हो, अच्छे से जल पिलाती हो, पर्दा लगाती हो कि नहीं। तो जब वो पर्दा की बात सुनती है मधु कि कि पर्दा लगाती हो कि नहीं, तो वो कहती है कि माँ जी मैं पर्दा कैसे लगाऊं, वहाँ तो पर्दा की कुछ व्यवस्था ही नहीं है, और मैं तो कभी पर्दा, मैं तो अपने वहाँ पे इंदौर में भी सेवा करती हूँ तो पर्दा नहीं लगाती हूँ, क्योंकि वहाँ पे भी मेरे मंदिर में पर्दा नहीं लगा है। तो जब ये सुनती हैं उनकी सास तो वो समझ जाती हैं कि कन्हैया इस वजह से भूखे हैं क्योंकि उनको पर्दा बहुत ज़रूरी है। फिर उनकी सास उनको सारी बात समझाती हैं कि बेटा अगर पर्दा नहीं है तो कोई बात नहीं, कोई कपड़ा ले लो, कोई कुछ भी ले लो, चुनरी अगर साफ है आपकी आप चुनरी ले लो और सामने जब भोजन की थाली रखो तो ऐसे पर्दा के रूप में ऐसे डाल दो। तो उसको इस गलती का एहसास होता है और वो अपने कन्हैया से माफ़ी मांगती है और कहती है कि हे कन्हैया, मैं इतने दिनों से, इतने सालों से आपकी सेवा कर रही हूँ, लेकिन मेरे से ये त्रुटि हो रही थी, तो मुझे माफ़ कर दो और मुझे भी आप अपनी अनुभूति कराना। उसके बाद मधु ने ये गलती दोबारा कभी नहीं की और वो कहती है कि उस गलती को सुधारने के बाद मुझे इतने बार कन्हैया सपने में दर्शन दिए हैं और वो भी खिलखिलाते हुए, हंसते हुए। तो इतने दयालु, इतने कृपालु होते हैं हमारे laddu gopal, सबकी त्रुटियों को, सबकी गलतियों को माफ़ करते हैं और अपनी कृपा बरसाते हैं हर भक्त के ऊपर। तो आपसे भी अगर ऐसी त्रुटि हुई है तो दोबारा मत करिएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।